टॉप्टेन हीदी चैनल में आपका स्वागत थे नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अविनाश और मैं आपको बताने बाला हूँ कुंबलगर दुर्ग का इतियास तो चलिए देखते हैं इस दुर्ग का निर्मान महाराना कुंबाने करवाय था यहाद दुर्ग समूदर तल से करीब 1100 मिटर की उचाई परिष्टि थे इसका निर्मान समराट असोग के दूसरे पुतर संपृत के बनाये दुर्ग के ओशेशो पर किया गया था इस दुर्ग के पूर्ण निर्मान में 15 साल लगे थे दुर्ग का निर्मान पूर्ण होने पर महाराना कुंबाने सिक्के बनवाय थे जिन पर दुर्ग और इसका नामांकित था दुर्ग कहीं गाटे और पाड़े को मिलाकर बनाया गया है जिससे यह प्राकरतिक सुक्षात्मक अधार पागर अजरा इस दुर्ग में उच्छे स्तानों पर महल मंदिर एवं आवाशी इमारते बनाई गई है और समतल भूमी का उप्योग प्रसी कारे के लिए किया गया वहीं डलान वाले भागों का उप्योग जलाशों के लिए कर इस दुर्ग को यता संबोव सालंबी बनाया गया इस दुर्ग के अंदर तीन सो सार से जधा मंदिर है जिन में से तीन सो प्राजिन जेन मंदिर तता बाकी हिंदु मंदिर है इस दुर्ग के बितर एक और गड़ है जिसे कटार गड़ की नाम से जाना जाता है यह गड़ साथ विसाल गवारों वसुद्रण प्राचरों से सुर्ख सित है इस गड़ के शीट सुबाग में बादल महल है वो कुंबा महल सबसे उपर है महाराना पृताब की जनम इसली कुंबलकड एक तरह से मेवार की संकट कालीन राजदानी रहा है महाराना कुंबा से लेकर महाराना राज सिंग के समय तक मेवार पर हुए आक्रमन के समय राज परिवार इसी दुर्ग में रहा यहीं पर प्रत्यु राज और महाराना सांगा का बच्वन भी था था महाराना उदे सिंग को भी पन्नादाय ने इसी दुर्ग में चिपा कर पालन पोसण किया था हल्दी गाटी के युद्ध में हार के बाद महाराना पताब भी काफी समय तक इसी दुर्ग में रहे इसके निर्मान की कहानी भी बड़ी दिल्चस्प है 1443 में राणा कुमबा ने इसका निर्मान शुरू करवाया पर निर्मान कारे आगे नहीं बढ़ पाया निर्मान कारे में बहुत अड़्चने आने लगी राजा इस बात पर चिंती तो गए और एक संत को बुलाया संत ने बताया यह काम तभी आगे बढ़ेगा जब सोच्चा से कोई मानोव बली के लिए खुद को प्रस्तुत करे राजा इस बात से चिंती तो कर सोचने लगे कि आगिर कौन इसके लिए आगे आएगा तबी संत ने कहा कि वो खुद बलीदान के लिए तयार है और इसके लिए राजा से आग्या मांगी संत ने कहा कि उसे पहाड़ी पर चलने दिया जाए और जहाँ वो रुके वही उसे मार दिया जाए और वहाँ एक देवी का मंदिर बनाया जाए भीक ऐसा ही हुआ और 26 किलो मिटे तक चलने के बाद रुक गया और उसका सरदर्ड से लग कर दिया गया उमबल गड़भी उनमें से एक है उस किले की दिवार की चोड़ाई इतनी ज़女 है कि दस गोड़े एक ही समय में उस पर दोड़ सकते हैं एक माननेता यह भी है कि महाराना कुमबा अपने इस किले में रात में काम करने वाले मजदरों के लिए 50 किलो गी और 100 किलो रूई का परियोग करते थे जिन में बड़े बड़े लेंप जला कर परकाश किया जाता था इस दुर्ग के बनने के बाद ही इस फराक्रमन शुरू हो गए लेकिन एक बार को चोड़ कर ये दुर्ग अजे ही रहा उस बार भी दुर्ग में पीने का पानी कतम हो गया था और दुर्ग को बाहर चे चारों रजाव की सेना ने गेर रखा था यह ते मुगल शाशक अकबर, आमेर के राजा मान सिंग, मेवाड के राजा उदे सिंग और गुजरात के सल्तान लेकिन इस दुर्ग की कई दुकांत गटनाए भी है जिस महाराना कुमबा को कोई नहीं हरा सका वही परमबीर महाराना कुमबा इसी दुर्ग में अपने पु आपका धन्यवाद, जैफिन्द